नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SP study point पर। मैं सोनू आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है, bsc1st semester की क्लास स्टार्ट हो चुकी है और आज ये केमिस्ट्री की तीसरी क्लास है, जिसमें आज हमारा जो टॉपिक है वो है Fundamental Of Chemistry का इम्पॉर्टेंट टॉपिक, जिसका नाम है resonance यानी अनुनाद। आज हम अनुनाद पढ़ेंगे। यूनिट फर्स्ट का ये आपके टॉपिक है। यूनिट फर्स्ट का नाम है molecular polarity and weak chemical forces. इसमें हमने पहले वाले लेक्चर में इंट्रोडक्शन देखा था कि आपको पहले लेक्चर में पढ़ना क्या क्या चीज़ें हैं, यानी पहले यूनिट में। सेकंड जो लेक्चर था दोस्तों, कल की क्लास में हमने फॉर्मल चार्ज को डिस्कस किया था कि औपचारिक आवेश हम किस प्रकार से निकालते हैं किसी भी कंपाउंड का, किसी भी स्ट्रक्चर का, ठीक है। तो मैंने आप लोग को फॉर्मल चार्ज में बताया था फॉर्मल चार्ज किस प्रकार से निकालते हैं। अगर जिन्होंने नहीं देखा ये क्लास तो ये क्लास ज़रूर देख लीजिएगा, इसके पहले वाली सेकंड लेक्चर, क्योंकि वहाँ पर आपको लुईस डॉट स्ट्रक्चर के बारे में भी कुछ इम्पोर्टेंट्स जो फार्मूले हैं उनको भी मैंने बताया था, तो वहाँ पर आप रिवीजन कर लीजिएगा। हालांकि आज की ये क्लास आपके लिए इम्पोर्टेंट है, इस टॉपिक से प्रश्न भी आपके एग्जाम में आते हैं। पूरा का पूरा हम resonance डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम अनुनाद को डिस्कस करेंगे कि अनुनाद होता क्या है, इसके द्वारा हमें क्या पता चलता है, ये थ्योरी आखिर में दी क्यों गई थी, और साथ ही साथ हम इसके इफेक्ट के बारे में पढ़ेंगे, कंडीशन पढ़ेंगे और फिर हम resonance energy के बारे में जानकारी करेंगे। चलिए दोस्तों, क्लास को स्टार्ट करते हैं। जोरदार तरीके से सभी लोग क्लास को शेयर कर दीजिए और जो भी हमारे साथ पहली बार चैनल पर आ रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, आपकी क्लास की टाइमिंग है रोज़ शाम साढ़े पाँच बजे आप लोग केमिस्ट्री पढ़ने के लिए लाइव आएंगे। ओके, डिस्कस करते हैं आज की इस महत्वपूर्ण टॉपिक्स को। resonance आखिर में हमें पढ़ना क्यों है और resonance है क्या, सबसे पहले ये जान लेते हैं। दोस्तों, मान लिया कोई एटम है, जैसे कि एन एच थ्री ले लिया, ठीक है, तो इसकी एक संरचना सूत्र द्वारा इसके गुणों की व्याख्या, यानी इसके बारे में अगर हम एक इसका संरचना बना दें तो क्या इसके गुणों के बारे में पता चल सकेगा? क्या हम एन एच थ्री के गुणों की व्याख्या कर पाएंगे? तो जब कभी भी किसी भी परमाणु का, किसी भी परमाणु के संपूर्ण गुणों की व्याख्या एक संरचना सूत्र द्वारा ज्ञात ना हो, तब दो या दो से अधिक संरचना सूत्र का प्रयोग किया जाता है। इस घटना को अनुनाद कहते हैं।
इतनी बात समझ में आ गई। अगर आपसे कोई पूछे कि अनुनाद क्या है तो आप बताएंगे जब किसी भी अणु की संपूर्ण गुणों की व्याख्या एक संरचना सूत्र द्वारा संभव ना हो तो दो या दो से अधिक संरचना सूत्र का प्रयोग किया जाता है। इस घटना को अनुनाद कहते हैं। अब इसमें कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि इसमें परमाणु जो होंगे आपके, परमाणुओं का स्थान क्या होगा, वो स्थिर रहेगा, यानी कि उसका डीलोकलाइजेशन नहीं होगा, इसका स्थानांतरण नहीं होगा। यहाँ पर स्थानांतरण होगा किसका, इलेक्ट्रॉन्स का। अब हम समझ लेते हैं, जैसे ये है बेंजीन, आप सबको पता है बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है, सी सिक्स एच सिक्स होता है, ठीक है। अब इसमें हमने क्या किया, एक ये तो एक स्ट्रक्चर हो गया, अब इसका हम दूसरा स्ट्रक्चर बना दें, ठीक है। अब इसका हमने जब दूसरा स्ट्रक्चर बनाया तो कोई ज़रूरी तो है नहीं कि यहाँ पर बॉन्ड लगा, हम इसको क्या किए कि इस बॉन्ड को यहाँ पर लगा दिए, इस बॉन्ड को यहाँ पर लगा दिए, इस बॉन्ड को यहाँ पर लगा दिए। ये भी संरचना सही है, लेकिन आपने देखा यहाँ पर स्थानांतरण किसका हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स का हो रहा है। आपने क्या देखा, यहाँ पर आपने देखा जो ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये बॉन्ड जो हैं, उनका स्थानांतरण हो रहा है, एक यहाँ है। तो ये संरचना जो मैंने अभी आप लोग को बताई, ये संरचना कौन सी संरचना है, ये केकुले ने संरचना दी थी, ठीक है। ये किसने दी थी, केकुले ने संरचना दी थी। आगे भी हम बात करेंगे जिसमें आप लोग को बताएंगे कि बेंजीन की दो संरचना थी, केकुले ने कौन सी संरचना दी है और डेबर ने कौन सी संरचना दी है। इसके अंतर्गत आपको क्या चीज़ें मिलेगी, आपको ये जानने को मिलेगा। सबसे पहले समझ लीजिए, चलिए इसको ही समझा देते हैं सबसे पहले। जैसे कि ये रहा आपका बेंजीन का स्ट्रक्चर, है ना, ये है आपकी बेंजीन, यहाँ पर एक कार्बन, कार्बन और कार्बन, यहाँ पर हमने हाइड्रोजन ऐड कर दिया, हाइड्रोजन, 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 हाइड्रोजन और एक हाइड्रोजन, ठीक है। अब क्या हो रहा है, अब इसकी बैलेंसी हमने देखना है, हमें बैलेंसी इसकी देखनी, कार्बन की बैलेंसी आपको पता है चार होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर जब हमने बॉन्ड लगा दिया तब सबकी बैलेंसी यहाँ पर कंप्लीट हुई, आपको दिख रहा है ना, इसकी बैलेंसी तब यहाँ पर कंप्लीट हुई। अब इसको हम एक तरह से और भी लिख सकते हैं, क्यों हम इसको इस तरह से नहीं लिख सकते, आप लोग लिखते होंगे, आप डायरेक्ट इसको ऐसे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, या आप अदर तरीके से लिख सकते हैं। आप यहाँ पर एक बॉन्ड लगा दीजिए, यहाँ पर बॉन्ड लगा दीजिए, यहाँ पर बॉन्ड लगा दीजिए। तो ये केकुले ने दी थी। डेबर ने कौन सा दिया था, डेबर ने जो दिया था वो दिया था, उन्होंने बताया कि इस संरचना को डायरेक्ट आप यहाँ से इसको ऐसे जोड़ दीजिए, इसको यहाँ से यहाँ पर बॉन्ड बना दीजिए। ये डेबर ने दिया था, लेकिन ये फेल हो गया था, ठीक है। तो ये जो संरचना है दोस्तों, ये दोनों संरचना, ये संरचना और एक ये संरचना, दोनों सेम ही है, बस क्या है कि यहाँ पर जो बॉन्ड्स हैं उनका स्थानांतरण किया गया, तो इनको मिला करके एक संरचना, दोनों मिला करके एक संरचना तैयार की गई। यानी कि बेंजीन को हम इस तरह से लिखते हैं ना, इस तरह से लिखते हैं। तो ये जो संरचना है इसको क्या कहते हैं, ये जो संरचना बनी इसे अनुनाद संकर संरचना कहते हैं, यानी हाइब्रिड resonance स्ट्रक्चर कहते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। यही पूरा खेल है इस resonance में। आप समझ में आ गया आपके? चलिए आगे आपको समझ में आएगा, बिल्कुल परेशान ना हो। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट हो रहा है, कल काफ़ी बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर अभी मुझे कंफर्म नहीं हो पा रहा है, सर समझ में नहीं आ रहा। देखो बच्चों, जल्द ही आप लोग की क्लास होगी बोर्ड पर, ठीक है। जब बोर्ड पर क्लास होगी वहाँ पर आपको और अच्छे से क्लियर आएगा। अभी आपको रिवीजन के मोड में पढ़ना है, ठीक है, तो आप इसको समझने का प्रयास करिए। बाकी अगर जो नहीं समझ में आ रहा है वो Pdf में क्लियर करा दूंगा, या फिर रिवीजन क्लास होगी वहाँ पर आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब इसको हम समझ लेते हैं। आपको पता चल गया अनुनाद क्या होता है। मैंने आप लोग को बता दिया कि आप बता सकते हैं कि जब किसी कोई भी अणु हो उसके संपूर्ण गुणों की व्याख्या एक संरचना सूत्र द्वारा नहीं ज्ञात की जा सकती, ये सबको पता है। जैसे मैंने आपको बताया ये बेंजीन था, बेंजीन का बताया ना, इसका कई संरचना आपको बनाना पड़ा। तो इस बनाना क्यों पड़ता है, क्योंकि इसके बारे में कंप्लीटली हमें नहीं पता चल पाता कि कौन सा इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज कर रहा है, कहाँ पर लोन पेयर की संख्या है। इसके लिए क्या करना पड़ता है कि विभिन्न संरचना सूत्र का सहायता लेना पड़ता है। तो इसी को अनुनाद कहते हैं, इसीलिए अनुनाद को हमें पढ़ना होता है। आप लोगों ने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा, ये क्लास इलेवेंथ का टॉपिक है। चलिए, in chemistry resonance also called mesomerism. Chemistry में अनुनाद को मेसोमेरिज्म कहा जाता है। Is a way of the describing bonding in certain molecule और polyatomic ion by the combination of the several contributing structure also called resonance structure. दोस्तों ये जो स्ट्रक्चर बनता है विभिन्न विभिन्न प्रकार के, इन्हें हम विभिन्न क्या कहते हैं, resonance स्ट्रक्चर कहते हैं या कैनिकल स्ट्रक्चर कहते हैं। इतनी बात ध्यान रखिएगा, इसको कैनिकल स्ट्रक्चर के नाम से भी जानते हैं। और जो ये कैनिकल स्ट्रक्चर के द्वारा जो एक ही संरचना सूत्र बना दिया जाता है इसको क्या कहते हैं, इसको resonance यानी हाइब्रिड resonance स्ट्रक्चर कहते हैं, यानी अनुनाद संकर संरचना कहते हैं। ठीक है, चलिए अब इसमें क्या होता है कि इसकी सहायता कहाँ पर ली जाती है, बैलेंस बॉन्ड थ्योरी में। जब होता क्या है दोस्तों कि किसी भी अणु या किसी भी एटम की संपूर्ण गुणों की व्याख्या नहीं पता चलता है, इसमें कोवैलेंट बॉन्ड की संख्या कहाँ से इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान कर रहा है, इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण को समझने के लिए कितनी थ्योरी आई, सबसे पहले तो यह जान लीजिए। सबसे पहले आया resonance स्ट्रक्चर, उसके बाद में इन्होंने भी क्लियर नहीं कर पाए कि कैसे ही इस, इन्होंने क्लियर नहीं किया, यानी कि इन्होंने क्लियर नहीं ये बता पाए कि बेंजीन के संपूर्ण गुणों की व्याख्या क्या resonance स्ट्रक्चर के द्वारा ज्ञात की जा सकती है, तो ये भी थ्योरी सफल नहीं रही। इसके लिए एक थ्योरी फिर आई बैलेंस बॉन्ड थ्योरी, जिसको आगे हम पढ़ेंगे। उसके बाद में आई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, जिसके बाद फजांस भाई साहब ने अपना रूल दिया, अपना नियम दिया कि इस प्रकार से स्थानांतरण किया जाएगा। उसके बाद में एक रूल आया जिसे वेस्पर थ्योरी के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो विभिन्न विभिन्न थ्योरीज जो आई हैं उनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, हालांकि हम यहाँ resonance पढ़ रहे हैं। अब यहाँ पर है it has a particular value for analysing delocalised electron where the bonding can not be expressed by one single Lewis structure. दोस्तों अब यहाँ पर आपको खेल समझ में आएगा, लुईस स्ट्रक्चर से आप अवगत होंगे। लुईस स्ट्रक्चर यानी कि यहाँ पर अब क्या दिया गया है दोस्तों, सी ओ थ्री टू माइनस यहाँ पर दिया गया है। अब इसका ये लुईस स्ट्रक्चर बनाया गया है, किसका बनाया गया है, यहाँ पर है C O three two minus चार, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों कि जब इसका हम संरचना बनाएंगे, ठीक है, जब इसका हम संरचना बनाएंगे क्या लुईस स्ट्रक्चर, लुईस स्ट्रक्चर के लिए मैंने आप लोग को बताया था क्यू की वैल्यू आपको ज्ञात करनी होगी, जिसमें आपको बैलेंस इलेक्ट्रॉन की संख्या बतानी होती है, यानी टोटल सी ओ थ्री, इसमें आपको जो बैलेंस इलेक्ट्रॉन है उनके संपूर्ण इलेक्ट्रॉन की संख्या प्लस अगर कोई माइनस चार्ज है तो माइनस चार्ज ले लेते हैं, या कोई प्लस चार्ज है तो प्लस चार्ज की संख्या ले लेंगे, ठीक है। इतना ही आपको इसके अंतर्गत करना होता है। ये हो जाएगा आपका लुईस स्ट्रक्चर। जब आपको लुईस स्ट्रक्चर आ जाएगा तब आप किसी भी एटम का फॉर्मल चार्ज ज्ञात कर पाएंगे। फॉर्मल चार्ज के लिए मैंने आप लोग को फॉर्मूला बताया था, क्या बताया था, V minus lone pair electron minus bond pair electron upon two. इसकी सहायता से आप फॉर्मल चार्ज ज्ञात कर पाएंगे। जब आपको फॉर्मल चार्ज आएगा तब आपको जो resonance स्ट्रक्चर है वो और अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पर दिया गया है लुईस स्ट्रक्चर, किसका दिया गया है, C O three two minus charge. अब यहाँ पर आपने देखा कि हम इस संरचना को इस प्रकार से बना सकते हैं, डबल बॉन्ड हमने यहाँ पर लगाया। अब कैसे यहाँ पर देखिए, जब यहाँ पर डबल बॉन्ड होगा तो यहाँ पर चार लोन पेयर इलेक्ट्रॉन की संख्या होगी। यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर छः लोन पेयर इलेक्ट्रॉन की संख्या है और यहाँ पर छः लोन पेयर इलेक्ट्रॉन की संख्या है। लेकिन हम क्या इस स्ट्रक्चर को दूसरे मेथड से नहीं बना सकते? क्या हम यहाँ पर डबल बॉन्ड नहीं लगा सकते? बिल्कुल लगा सकते हैं। यही तो resonance स्ट्रक्चर आपका कहता है, यही तो अनुनाद की घटना है। देखिए यहाँ पर जो सिंबल लगाया गया, अगर इस प्रकार से लगेगा तो यानी कि इसका क्या हो रहा है, आदान प्रदान हो रहा है। लेकिन जब यहाँ पर ये सिंबल लगेगा तो इसका मतलब है कि दोनों आप बना सकते हैं, यानी इससे ये नहीं बन सकता, समझ में आया, यानी कि ये स्ट्रक्चर आप स्थानांतरण कर रहे हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है, देखिए ये जो डबल बॉन्ड था जब ये ब्रेक होगा, जब यहाँ पर ब्रेक होगा तो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी, यहाँ पर आ जाएगा माइनस चार, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपने देखा कि ये जो C O three two minus charge का ही तीन स्ट्रक्चर बना है, तो इन्हीं को क्या कहते हैं दोस्तों, इसी को resonance स्ट्रक्चर कहते हैं। और ये आया क्यों, क्योंकि यहाँ पर C O three two minus charge के गुणों की व्याख्या क्लियर नहीं हो पा रही थी, यानी इनके स्ट्रक्चर से हमें इलेक्ट्रॉन के डीलोकलाइजेशन के बारे में नहीं पता चल सकता था, इसीलिए हमने क्या किया, इसका तीन स्ट्रक्चर बनाया, लेकिन ये तीनों स्ट्रक्चर सही हैं, ठीक है। अब इसमें हुआ क्या है, केवल और केवल आप देखेंगे एटम, ठीक है, यहाँ पर परमाणु जो आपके हैं वो सेम है, वहीं के वहीं हैं, लेकिन यहाँ पर स्थानांतरण किसका हुआ, यहाँ पर स्थानांतरण हो रहा है बॉन्ड पेयर की, इलेक्ट्रॉन्स की, ठीक है। तो इतनी बात समझ में आ गई। चलिए आगे हम समझते हैं, आगे समझेंगे कि रसायन विज्ञान में अनुनाद, जिसे हम क्या कहते हैं, मेसोमेरिज्म भी कहते हैं, कुछ अणुओं या बहुपरमाणुक में जो आयन के योगदान हैं उनके संरचना के स्वरूप में जो अनुनाद संरचनाओं का विहित संरचना के रूप में जाना जाता है, इसे क्या कहते हैं, अनुनाद स्ट्रक्चर कहते हैं। इनके जो संयोजन से, मैंने आप लोग को बताया संयोजन का मतलब समझिए आप, जैसे अभी आप देख रहे थे, मैंने आप लोग को बेंजीन का बताया था ना, ठीक है। अब बेंजीन का आपने देखा कि इसका विभिन्न संरचना सूत्र बन सकता है, एक डेबर ने दिया था, एक केकुले ने दिया था। तो इसमें क्या है कि इन दोनों स्ट्रक्चर के द्वारा जो एक संरचना तैयार होगी, एक नया संरचना तैयार होगा, उसी को क्या कहते हैं, संकर अनुनाद संरचना कहते हैं। तो यहाँ पर संकर अनुनाद संरचना दिया गया है, ठीक है। ये हालांकि हिंदी में मैंने दे दिया है ताकि आप लोग जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं उनके समझ में आ जाए। आगे चलते हैं, समझते हैं। अगर आपको लिखना हो इसका डेफिनेशन या इसके स्ट्रक्चर के बारे में आपको बताना हो तो किस प्रकार से बताएंगे। आपसे क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो पूछा जाता है what is a resonance structure in chemistry, ठीक है। या आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि what are resonance, अनुनाद क्या है, और साथ ही साथ पूछ लिया जाता है अनुनाद ऊर्जा यानी कि resonance energy पूछ ली जाती है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए अब हम समझते हैं कि resonance स्ट्रक्चर क्या होता है केमिस्ट्री में। Resonance structure are a group of two more Lewis structure that collectively present a single polyatomic species electrons bonding including the fractional bond and fractional charge. दोस्तों जो resonance स्ट्रक्चर है ये एक ग्रुप है किसका, टू या मोर लुईस स्ट्रक्चर का। मैंने आप लोग को अभी बताया था C O three two minus charge, इसका मैंने तीन लुईस स्ट्रक्चर बनाया आप लोग को। तो आप कह सकते हैं कि resonance स्ट्रक्चर क्या है। तो resonance structure are a group of two or more Lewis structures that collectively present a single polyatomic species electrons bonding including the Fresnel bond and the Fresnel charge. ठीक है, तो यही आपका क्या है, resonance स्ट्रक्चर है। resonance स्ट्रक्चर समझ गए आप क्या होता है। ठीक है, तो resonance स्ट्रक्चर एक बार फिर से मैं आप लोग को रिपीट करूंगा कि resonance स्ट्रक्चर होता क्या है। दो या दो से अधिक लुईस स्ट्रक्चर का शाखा होता है, यानी कि दो या दो से अधिक अगर लुईस स्ट्रक्चर का कॉम्बिनेशन हो रहा है तो उसमें आप कह सकते हैं कि यही आपका क्या होगा, resonance स्ट्रक्चर होगा। ठीक है, तो इतनी बात क्लियर हो गई। चलिए अब हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं what are the definition of a resonance structure. Resonance structure की डेफिनेशन क्या होगी, तो इसमें आपको ध्यान देना है दोस्तों। डेफिनेशन तभी आप नोट कर पाएंगे या लिख पर लिख पाएंगे जब आपको resonance के बारे में पता हो। आप लिख सकते हैं, जैसा कि मैंने आप लोग को बता दिया कि resonance में होता क्या है कि किसी भी एटम या किसी भी परमाणु के संपूर्ण गुणों की व्याख्या अगर एक संरचना सूत्र द्वारा ना ज्ञात किया जा सके तो हमें विभिन्न संरचना सूत्र का सहायता लेना पड़ता है। उसी घटना को क्या कहते हैं, इसी घटना को कहा जाता है resonance स्ट्रक्चर या resonance. ठीक है, चलिए तो हम डेफिनेशन समझ लेते हैं। Resonance structure are two example of a molecule in which the chemical interaction is the same but the electrons are distributed around the structure differently. कहने का मतलब यह है दोस्तों कि resonance स्ट्रक्चर जो है वो दो और अधिक एग्जाम्पल यानी दो या दो से अधिक मॉलिक्यूल के अगर को, कोई केमिकल इंटरेक्शन है, उनका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, जो इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण है वो हो रहा है पार्टिकुलरली, यानी कि दो सौ यानी एक इलेक्ट्रॉन, जैसे कि ये दे दिया जाए एक स्ट्रक्चर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, S O three two minus charge अगर दे दिया जाए, अब इसका आप विभिन्न लुईस स्ट्रक्चर बनाइए तो आप कम से कम तीन स्ट्रक्चर लुईस स्ट्रक्चर बना सकते हैं। तो ये स्ट्रक्चर जो बनेगा उसी को क्या कहा जाता है, उसी को कहा जाता है resonance स्ट्रक्चर कहा जाता है। तो resonance स्ट्रक्चर की डेफिनेशन आपको पता हो गया, ये आप लोग तैयार कर लीजिएगा, इतना ही आपको तैयार करना है। मैंने जो नोट्स आपको दिया है दोस्तों, जो मैं आज बता रहा हूँ, केवल और केवल इतना ही तैयार करना है, बाकी जो रिवीजन क्लास होगी वो बोर्ड पर मैं आपको लोग बताने का प्रयास करूँगा। जो सबसे मेन टॉपिक है वो आप यहाँ पर समझेंगे, इसमें आपको पता चलेगा resonance के बारे में पूरा कंप्लीटली नॉलेज आपको मिलेगी, जहाँ पर आप एग्जाम्पल मैं आप लोग को भी दिखाने वाला हूँ कि किस प्रकार से हम किसी भी स्ट्रक्चर का विभिन्न विभिन्न प्रकार का लुईस स्ट्रक्चर बना सकते हैं। ठीक है, और इस लुईस स्ट्रक्चर के द्वारा हम कैसे एक अनुनाद संकर संरचना बनाते हैं, केकुले ने कौन सा स्ट्रक्चर दिया था बेंजीन का और क्यों जो डेबर ने एक संरचना दी थी वो थ्योरी क्यों फेल हुई थी, उसके बारे में भी बात करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप लोग हेडिंग डाल दीजिए resonance यानी अनुनाद। अब आगे अभी तो आप समझ चुके हैं अनुनाद क्या है, अब आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए दिक्कत करते हैं। The structure of the molecule of a compound is capable to explain its properties, यानी कि अनुनाद यौगिक के गुणों की, यानी किसी भी अणु की, जैसा मैंने अभी आप लोग को बताया कि resonance होता क्या है, यहाँ पर भी वही बताया गया है कि अनुनाद यौगिक के अणु की संरचना किसी भी अणु के संरचना सूत्र यानी कंप्लीट अगर कोई भी स्ट्रक्चर दिया गया है इसके एलिमेंट्स के बारे में या इसके एलिमेंट्स के बारे में, इसका डबल बॉन्डिंग कैसे ब्रेक हो रहा है, कैसे यहाँ पर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन की संख्या आ रही है, इन सभी को जानने के लिए हम विभिन्न विभिन्न क्या बनाते हैं, लुईस स्ट्रक्चर बनाते हैं और उन्हीं लुईस स्ट्रक्चर को कहते हैं अनुनाद। ठीक है, तो आप कह सकते हैं the structure of the molecule of a compound is capable to explaining its properties, यानी अनुनाद यौगिक के अणु की संरचना यौगिक के गुणों की व्याख्या करने में सक्षम होती है। Sometime the electrons structure of the molecule of compound is not able to explain all of its property in this condition. कभी कभी क्या होता है कि किसी यौगिक के अणु की एक इलेक्ट्रॉनिक संरचना उसके समस्त गुणों को स्पष्ट नहीं कर पाती है। जब ऐसी कंडीशन आएगी तो आप लिखेंगे other possible electron structure of a molecule are the present. तब क्या होता है कि ऐसी स्थिति में अणु की अन्य संभव इलेक्ट्रॉनिक संरचना प्रस्तुत की जाती है, but none of these structure is the actual structure of molecule. लेकिन क्या होता है कि अणु की जो वास्तविक संरचना होती है इन संरचनाओं के मध्य मानी जाती है, और क्या होता है the actual structure of molecule is lies between these structure which is known as that is not possible to represent the actual structure on the paper. दोस्तों कहने का मतलब ये है कि जब किसी भी अणु की वास्तविक संरचना इन संरचनाओं के मध्य मानी जाती है जिसे कोई भी ज्ञात इलेक्ट्रॉनिक संरचना नहीं दी जा सकती, ठीक है, अर्थात वास्तविक संरचना का कागज पर निरूपण संभव नहीं होता है किसी भी अणु की। अगर जो संरचना वास्तविक संरचना है वो अगर कागज़ पर यानी कि उसको बनाने का संपूर्ण प्रयास करें फिर भी उसका स्ट्रक्चर कंप्लीटली ना बन पाए तो इस घटना को क्या कहते हैं, अनुनाद कहते हैं। जब हम विभिन्न स्ट्रक्चर बनाएंगे लुईस स्ट्रक्चर आना चाहिए, जब लुईस स्ट्रक्चर आएगा तभी आपको resonance भी समझ में आएगा। ठीक है, तो this phenomenon is called resonance. ये इस घटना को क्या कहते हैं, अनुनाद कहते हैं। It is assumed that the actual organic molecule is resonance hybrid of the several possible bonding formulas. यानी कि यह माना जाता है कि वास्तविक कार्बनिक अणु जिनके संभव आबंधी सूत्रों का क्या कहा जाता है, इन्हें हम अनुनादी संरचना कहते हैं। अनुनादी संकर संरचना किसे कहते हैं, हाइब्रिड स्ट्रक्चर, resonance स्ट्रक्चर किसे कहते हैं, तो ये आप लोग जान लीजिए, कभी-कभी शॉर्ट में पूछ लिया जाता है। तो जो आप विभिन्न स्ट्रक्चर बनाते हैं इनसे मिल करके जो एक नया स्ट्रक्चर तैयार होता है कंप्लीट, यानी इन सभी स्ट्रक्चर का एक ही रूप होता है। जैसे हम यहाँ पर डॉट डॉट से दिखाते हैं, लेकिन इसको आसान भाषा के लिए आप यहाँ पर ऐसे गोला बना देते हैं, रिंग बना देते हैं, ठीक है। तो यही क्या कहलाती है, अनुनाद संकर संरचना कहलाती है। चलिए फॉर एग्जाम्पल हम समझ लेते हैं। Similarly the known properties of benzene cannot be explained by a single structural formula, that is hence one more formula can be written for as the follow. उदाहरण के लिए जैसे बेंजीन की जो एकांतरण सी सिंगल बॉन्ड सी तथा सी डबल बॉन्ड सी आबंध युक्त जो चक्रीय संरचना होती है, इनके गुणों की व्याख्या करने के लिए पर्याप्त नहीं है। जैसा कि मैंने आप लोग को बताया था, यहाँ पर आप देखिए बेंजीन है, ठीक है। अभी यहाँ पर हमने क्या किया, डबल बॉन्ड यहाँ पर दे दिया। अब कार्बन की बैलेंसी आपको पता है कि चार होनी चाहिए, चार के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर लगा देंगे और यहाँ पर लगा देंगे, तो दो दो चार सबकी बैलेंसी यहाँ पर कंप्लीट हो रही है। अब इसी को हम क्या इस तरह से नहीं बना सकते, देखिए यहाँ पर क्या था, हम यहाँ पर दे दिए डबल बॉन्ड, यहाँ पर लगा दिए, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि हम इसको विभिन्न संरचना सूत्र द्वारा ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो यही अनुनाद कहता है, अनुनाद की घटना यही कहती है कि जब कोई भी एलिमेंट हो उसके संपूर्ण गुणों की व्याख्या किसी एक संरचना सूत्र द्वारा ज्ञात न किया जा सके, हमें जब विभिन्न विभिन्न संरचना सूत्र का प्रयोग किया आ, करने की आवश्यकता पड़े तो इस घटना को resonance कहते हैं। चलिए आगे समझते हैं कि resonance की कंडीशंस क्या हैं। कंडीशन फॉर resonance, अनुनाद सिद्धांत क्या है। The following rules are obey while writing the resonance structure. अनुनाद संरचना को निम्न नियमों का पालन करना पड़ता है, यानी कि इसका संरचना लिखते समय इन नियमों को हमें पालन करना पड़ेगा। पहला दिया गया है the position of the atom in all chemical structure of a molecule remains unchange, chemical structure differ in the electronic arrangement only. अणुओं की सभी जो केमिकल संरचना में परमाणु नाभिक की स्थिति क्या होती है, परमाणु नाभिक की स्थिति जो होती है वो अपरिवर्तित होती है, इलेक्ट्रॉनिक व्यवस्था में अंतर होता है। देखिए अणु में जो केमिकल संरचना में परमाणु के नाभिक होते हैं दोस्तों, उनकी स्थिति क्या होती है, अपरिवर्तित होती है, ठीक है, केवल इलेक्ट्रॉनिक व्यवस्था में अंतर यहाँ पर होता है। दूसरी कंडेंसर कंडीशन यह है दोस्तों कि different chemical structure from have no equal contribution to the resonance hybrid, greater the stability of the contributing structure more will be its contribution. दोस्तों अनुनादी संकर वास्तविक संरचना में विभिन्न कैनिकल संरचना का समान रूप से योगदान नहीं होता है। योगदानी संरचना का जो स्थायित्व होता है जितना अधिक होगा उतना ही उसका योगदान अधिक होगा। जो आपका लास्ट है, when a canonical structure are same और different then then the resonance structure is. जब योगदानी संरचना समान या लगभग असमान होती है तब क्या होता है, अनुनाद महत्वपूर्ण होता है। एक और कंडीशन है जो मैंने आप लोग को बता दी है कि इसमें जो एटम होंगे दोस्तों वो क्या रहेंगे, वो वहीं पर स्थिर रहेंगे, इसमें केवल और केवल इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होगा। इसके लिए मैं एक एग्जाम्पल और भी दे देता हूँ। जैसे कि मैंने आप लोग को सबसे अच्छा जो एग्जाम्पल है समझने के लिए वो बेंजीन ही है, इसलिए मैं बेंजीन बता रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए कि ये बेंजीन दी गई है, इसका हमने क्या किया, बेंजीन में आप सबको पता है कि यहाँ पर एक कार्बन, यहाँ पर एक कार्बन, यहाँ कार्बन, यहाँ कार्बन और यहाँ छः कार्बन और छः हाइड्रोजन। अब ये जहाँ पर है वहीं पर स्थिर रहेंगे, लेकिन यहाँ पर जो ये बॉन्ड्स हैं इनका आदान प्रदान यहाँ पर होगा। यहाँ पर बॉन्ड लगा था, हमने इसको यहाँ पर कर दिया, इस बॉन्ड को यहाँ और इस बॉन्ड को यहाँ लगा दिया, ये भी संरचना सही है। समझ में आ गया? तो कहने का मतलब यह है कि आपके एटम की स्थिति, एटम की पोजीशन स्थिर रहेगी, केवल और केवल इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान यहाँ पर होगा। ये कंडीशंस हैं। अब हम डिस्कस करते हैं resonance स्ट्रक्चर ऑफ बेंजीन। तो बेंजीन का resonance स्ट्रक्चर हम इस प्रकार से बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये बेंजीन है, ठीक है। अब यहीं पर समझने वाली बात है, अगर जिनको अभी भी समझ में नहीं आया resonance वो यहाँ पर समझ सकते हैं। यहाँ पर मैंने resonance, ये देखिए बेंजीन बना हुआ है, सी सिक्स एच सिक्स बेंजीन बना हुआ है। अब आपने देखा कि इस प्रकार से इसका स्ट्रक्चर बनता है। सबको बेंजीन का स्ट्रक्चर बनाना आता होगा, पता होगा, अगर नहीं आता है तो आप ये समझ लीजिए कैसे बनता है, वो भी बता चुका हूँ। आगे ये मैंने पहला स्ट्रक्चर बनाया। दूसरा स्ट्रक्चर क्या हुआ कि ये देखिए डबल बॉन्ड जो था इसको हमने यहाँ पर क्या किया, इसका उठा करके इलेक्ट्रॉन यहाँ पर कर दिया, यानी कि यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन है, अगर यहाँ से बॉन्ड जो ब्रेक हुआ, यहाँ पर जब बॉन्ड ब्रेक हो रहा है यहाँ का, तो यहाँ पर क्या आ गया, यहाँ पर डबल बॉन्ड आ गया, यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आपका लोन पेयर आ जाएगा। तो जैसे ही यहाँ पर बॉन्ड लगा, यहाँ पर नहीं, अब फिर यहाँ पर हमने क्या किया, इसका बॉन्ड ब्रेक कर दिया, यहाँ पर आ गया, यानी कि स्थानांतरण कर दिया, फिर भी यही संरचना है, इसका भी वही सूत्र है सी सिक्स एच सिक्स यही है। अब इन दोनों को मिला करके हमने एक स्ट्रक्चर तैयार किया। तो देखिए दोस्तों क्या होगा कि कहीं ना कहीं डबल बॉन्ड टूटेगा, कहीं ना कहीं डबल बॉन्ड आएगा। तो इसके लिए हमने एक संरचना, यानी कि हमने नहीं, बेंजीन की संरचना डेबर जो थे, कैकुले थे, उन्होंने एक नियम दे दिया, एक सीधा सीधा एक बना दिया बेंजीन। इन्होंने कहा कि अब आप सीधा सीधा आप इसको, ये देखिए जो ये रिंग बनी है ना, ये रिंग डॉट डॉट से दिखाई गई है, लेकिन आप आज जल्दीबाजी में क्या करते हैं, सीधा सीधा आपने बेंजीन का बनाना आपने सीधा सीधा इसे बना दिया, तो ये बेंजीन है। तो इसी प्रकार से इन दोनों संरचना से मिला करके इन दोनों के द्वारा एक हाइब्रिड संकर योजना यानी हाइब्रिड संकर स्ट्रक्चर बनाया गया। यही है बेंजीन का एग्जैक्ट स्ट्रक्चर। समझ में आ गया? तो ये रही बेंजीन के कुछ स्ट्रक्चर जिसको मैंने resonance स्ट्रक्चर्स के द्वारा समझाया है कि resonance स्ट्रक्चर में आप किसी भी एटम की, किसी भी एटम की, किसी भी एटम की क्या कर सकते हैं, विभिन्न विभिन्न संरचना बना सकते हैं। किसके द्वारा? लुईस स्ट्रक्चर के द्वारा। लुईस डॉट स्ट्रक्चर आपको आता है तो आप इसका संरचना आसान से ज्ञात कर पाएंगे। यहाँ भी मैंने वही बेंजीन का बता दिया है, बेंजीन का मैंने इसीलिए दे दिया था दो एग्जाम्पल, क्योंकि बेंजीन का ही एग्जाम्पल पूछा जाता है एग्जाम में। आप इसी प्रकार से एग्जाम्पल दे करके दोनों बना देंगे, ठीक है। तो आपने देखा यहाँ पर डबल बॉन्ड, देखिए इस वाले संरचना में, इस स्ट्रक्चर में क्या है, यहाँ पर डबल बॉन्ड है, यहाँ पर डबल बॉन्ड है, यहाँ पर डबल, अब इस वाले में यहाँ पर है, फिर यहाँ पर है, यहाँ पर है। देखिए ना इसका स्थानांतरण हो गया है, इसका बॉन्ड का डीलोकलाइजेशन हुआ है। समझ में आ गया? चलिए, तो कुल मिलाकर के आज मैंने आप लोग को समझा दिया कि किस प्रकार से आप resonance स्ट्रक्चर निकालेंगे, किस प्रकार से resonance स्ट्रक्चर बनता है और क्या योगदान यहाँ पर होता है। जैसे कि यहाँ पर दिया गया नाइट्रोजन, देखिए यहाँ पर दिया गया C six H five N H two, जल्दी से बताइए किसका फॉर्मूला है, जल्दी से सभी लोग बताइए किसका फॉर्मूला है ये, ठीक है, एनिलीन है। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ कि ये जो सिंगल दिया गया इसका हम दूसरा स्ट्रक्चर किस प्रकार से बना सकते हैं, तो क्या हम इसको इस प्रकार से नहीं बना सकते? यहाँ पर हमने एक ब्रेक को क्या किया, ब्रेक कर दिया, इस बॉन्ड को ब्रेक किया और यहाँ पर दे दिया, यहाँ पर आ गया माइनस चार्ज, यहाँ पर चला गया प्लस चार्ज, फटाक से यहाँ पर हमने बॉन्ड लगा दिया, यहाँ पर लगा दिया, यहाँ पर डबल बॉन्ड लगा दिया, बन गया ना। क्या इसको हम इस स्ट्रक्चर को, इस वाले स्ट्रक्चर को इस प्रकार से नहीं लिख सकते? लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ पर हमने डबल बॉन्ड, यहाँ पर डबल बॉन्ड लगा दिया, यहाँ पर ब्रेक कर दिया, तीन बॉन्ड, तीन है, बैलेंसी कंप्लीट हो रही है। कैसे हो रही है? देखो चार इधर हो गए, कार्बन को कितनी बैलेंसी चाहिए? चार ही चाहिए ना, दो चार हो गया, दो और एक दो और एक तीन एक चार हो गया ना, इसका भी चार कंप्लीट, इसका भी चार कंप्लीट। तो क्या इस संरचना को हम इस प्रकार से नहीं लिख सकते? यानी एक ही, आपने देखा कि एक ही एटम को चार सूत्र द्वारा यानी चार resonance स्ट्रक्चर इसका बनाया गया है। क्यों बनाया गया है? क्योंकि यहाँ पर हमें पता चलता है, क्योंकि इसके एक स्ट्रक्चर के द्वारा हमें नहीं पता चल पा रहा था कि कहाँ पर लोन पेयर आएगा, कहाँ पर बॉन्ड पेयर आएगा और इसमें इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण क्यों होगा। इसके लिए हमें इन चार स्ट्रक्चर बनाना पड़ा। तो यही है पूरा resonance स्ट्रक्चर का खेल, ठीक है। तो कुल मिलाकर के resonance स्ट्रक्चर आज हमने बता दिया कि resonance क्या है, अनुनाद क्या है, संकर अनुनाद संरचना किसे कहते हैं, कैनोनिकल क्या है, कैनोनिकल किसे कहते हैं दोस्तों, resonance को ही कैनोनिकल कहते हैं, जो विभिन्न प्रकार की संरचना बनती है। हमने इसके कंडीशन को देख लिया, ठीक है। अब हम डिस्कस करेंगे दोस्तों इसके एप्लीकेशन को। इसका एप्लीकेशन क्या है, resonance का एप्लीकेशन क्या है। हेडिंग डालेंगे आप application of resonance structure of benzene. तो आप लिखेंगे the concept of resonance took place in determining the structure to benzene. अनुनाद की धारणा का जन्म बेंजीन की संरचना निर्धारित करने में ही हुआ है दोस्तों। Benzene is considered the resonance hybrid of the following possible structure, यानी निम्न संभव संरचना का अनुनाद संकर माना जाता है। ये आपने देखा, इन्होंने केकुले ने दिया था 80%, इसको सभी लोगों ने फॉलो किया, इन्होंने देबर ने दिया था। अब मैंने बता दिया, आप लोग को समझ में आ गया होगा ये स्ट्रक्चर कैसे बना है, ये स्ट्रक्चर कैसे बना है। कुछ इसमें हुआ नहीं है, बस चेंज क्या हुआ इसमें, इसमें केवल और केवल दिखाया गया है कि इसमें बॉन्ड का ब्रेक हुआ है, बॉन्ड का आदान प्रदान कर दिया गया है, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई। ये केकुले भाई साहब ने दिया था, इन्होंने बताया कि हम क्या बेंजीन को इस प्रकार से लिख सकते हैं, इस प्रकार भी लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं। तो इन सबको मिला करके एक संरचना दे दी गई जो ये है, जिसे हाइब्रिड संकर संरचना कहते हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर के हमने आज एप्लीकेशन को भी डिस्कस कर दिया, यही बेंजीन के अनुप्रयोग हैं, तो इनको भी आप देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। मैंने समझा भी दिया। अनुप्रयोग में होता क्या है कि आप बेंजीन बता देंगे, केलुके, ये केकुले का स्ट्रक्चर है, देबर का स्ट्रक्चर है, केवल और केवल बेंजीन का बताएंगे, ठीक है, और आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। इतना अगर आप पूरा जो भी मैंने आज बताया, अगर आप इतना पूरा कंप्लीट तैयार कर लेते हैं तो आपको एग्जाम में इससे ज़्यादा प्रश्न बनने नहीं है, यही आप में आएगा, इससे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। जो मैंने पढ़ा दिया बस यही आप रिवीजन कर लीजिए, बाकी रिवीजन क्लास में आपका और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसका Pdf दोस्तों आप लोग को Teligram channel पर दे दिया जाएगा। कुछ लोगों को अभी कम समझ में आ रहा होगा, जो यूपी बोर्ड के बच्चे हैं उनको बहुत ही कम समझ में आ रहा होगा, और कुछ बच्चे हैं जिनको समझ में भी आ रहा होगा। तो कंफ्यूज मत होइए, परेशान मत होइए, आप लोग की बोर्ड पर क्लास होगी, वहाँ पर और अच्छे से हम इस टॉपिक को क्लियर करेंगे, ठीक है। तो आज की इस क्लास के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये क्लास पसंद आई है प्लीज़ क्लास को लाइक कर दीजिए भाई, और जो भी हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों इसी प्रकार से अब आपकी क्लास नियमित संचालित की जाएगी, तो आप लोग डेली लाइफ शाम साढ़े पाँच बजे आ जाया करिए। बाकी इसका Pdf Teligram channel पर दे दिया जाएगा और भी नोट्स आपको रिटर्न दिए जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।